अगर आप अच्छा headphone का सोच रखें तो इस वीडियो को ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बताने वाले और अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाले हैं boAt ब्रांड का headphone जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है। फ्रेंड्स, ये जो boAt ब्रांड है, आपको पता है कि boAt ब्रांड जो अपना नाम कमाया है सबसे ज़्यादा वो headphone के मामले में ही नाम कमाया है boAt ब्रांड ने। तो आज उसी ब्रांड का headphone है जो कि काफ़ी ज़बरदस्त है प्राइस के मामले में, लुक के मामले में या फिर साउंड के मामले में। तो इस वीडियो को लेट ना करते हुए सबसे पहले चलते हैं अनबॉक्सिंग की ओर। फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं ये Amazon से मैंने प्रोडक्ट मंगाया है। ये जो headphone है ये Amazon से मंगाया और इनका पैकिंग काफ़ी अच्छा हमें लगा। देखिए इनका पैकिंग काफ़ी अच्छा है, बड़ा सा बॉक्स दिया है। ओ माय गॉड। तो फ्रेंड्स, ये बिल मिला है Amazon से। तो चलते हैं सबसे पहले ये जो हमारा boAt का headphone है, ये फ्रंट लुक है फ्रेंड्स। यहाँ पे boAt ब्रांड का सारा चीज़ दिया गया है, कौन सा मॉडल है, कौन सा कलर है, सारा चीज़ दिया गया है फ्रंट में। और अगर बैक साइड की बात करूँ तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो boAt का headphone है इस तरीके से इनका पैकिंग है, काफ़ी अच्छा बाहर से भी दिख रहा है। इनको ओपन करते फिर देखते हैं रियल में कितना खूबसूरत है, बाहर से इतना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। अगर इनकी साइड, डब्बे की साइड की बात करूँ तो यहाँ पे सारा चीज़ मेंशन है, कौन कौन सा इसमें फंक्शन है, सारा चीज़ मेंशन है। तो इसको डीप में जानेंगे तो सबसे पहले इसको ओपन करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी खूबसूरत लुक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, अब देखना है इस डब्बे के साथ क्या-क्या हमें मिलता है। फ्रेंड्स, ये जो आप देख रहे हैं ये डेटा केबल है, डेटा यूएसबी चार्जर केबल है। इन्हीं के थ्रू से आप इस headphone को चार्ज कर सकते हैं। एंड साथ ही आपको मिलता है ये ऑक्स केबल, इसको बोलते हैं फ्रेंड्स। ये लगभग दो मीटर का मिलेगा आपको। इसके थ्रू से अगर आपका headphone डिस्चार्ज हो जाए या फिर आप कहीं ट्रैवलिंग कर रहे हो डिस्चार्ज हो जाए तो ये केबल यूज करके आप headphone को सुन सकते हैं। तो ये फंक्शन काफ़ी अच्छा है, डुअल मोड है, तो आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये देखिए काफ़ी रिलैक्स मिल रहा है, मतलब ज़्यादा टाइट नहीं है। बहुत ऐसा headphone है जो कि आप यूज करेंगे तो आपका जो है सर और कान दर्द करने लगता है, तो ये काफ़ी सॉफ्ट है, तो इससे नुकसान नहीं है। और यहाँ पे एडजस्टेबल है, आप सर के साइज़ के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये जो मेटल यूज किया गया है ये कंप्लीट प्लास्टिक है, इसमें स्टील का यूज नहीं है, तो ये मेरे ख्याल से थोड़ा सा इस headphone का कमजोरी है। तो ये कमी हमें लग रहा है कि इसमें स्टील यूज होना चाहिए। अगर स्टील यूज होता है तो वो मजबूती ज़्यादा हो जाता है, तो इसमें स्टील का यूज नहीं किया गया है, तो ये काफ़ी ख़राब लगा इस headphone में।
और साइड लुक आप देख सकते हैं,
काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये आपको थ्री कलर्स में अवेलेबल मिलेगा।
ये रेड में अवेलेबल है, हल्के ग्रीन में, एंड जो लास्ट है वो है ब्लैक, जो कि काफ़ी वीआईपी और खूबसूरत कलर है। इस headphone में 300 mAh का battery use किया गया है, जो कि 8 आवर्स के आसपास आपको battery बैकअप मिलेगा। Bluetooth वर्जन की बात करूँ तो 5.0 यूज़ किया गया है एंड 10 मीटर के आसपास इनका रेंज मिलेगा। इस headphone में गूगल असिस्टेंट एंड सीरी दोनों दिया गया है, जो कि आप कंट्रोल कर सकते हैं। इनका Earcups जो देख रहे हैं काफ़ी सॉफ्ट है। साथ ही इस headphone में 40 mm का Dynamic Driver यूज किया गया है, जो कि काफ़ी इफेक्टिव साउंड बनाता है। प्राइस की बात करूँ तो ये 899 का मिलेगा। ये Flipkart एंड Amazon दोनों पे अवेलेबल है और सारे कलर्स अवेलेबल है। अगर आप इस प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूँ, आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.